Hello everyone, food from home में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे chawalkeaatekitilauri। इसे kachari, फूल, charauri अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इसके नाम हैं। इसे आप बनाकर साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये स्नैक्स चाय के साथ अच्छा लगता ही है, बट ये चावल दाल के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो आइए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने मोटे तले के कढ़ाई ले लिया है और इसमें हम 10 कप पानी ले लेंगे। एक कप चावल के आटे में 5 कप पानी का परफेक्ट मेजर है। हम 2 कप चावल का आटे का बना रहे हैं तो 10 कप हम पानी ले लेंगे। इसी कप से हम 2 कप चावल का आटा मेजर कर लेते हैं। हमने 2 कप चावल का आटा ले लिया है, इसमें हम ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रखेंगे इस स्टेज पे हमें फ्लेम ऑन नहीं करना है, नहीं तो इसके गांठें बनने लगेंगे, अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा। वैसे ये बहुत आसानी से मिक्स हो जाता है, तो हम विक्सर की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब गैस को हम ऑन कर देते हैं। अब बाकी इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करेंगे। आधा चम्मच नमक, आगे हम आपको बताएँगे कौन सा नमक है। आधा चम्मच अजवाइन, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। 2 से 3 पिंच हम इसमें खाने वाला सोडा, बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। ध्यान रखेंगे बेकिंग सोडा आप ज़्यादा ऐड ना करें, ऐसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। 3-4 मिनट बाद ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। ये देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। इसको पकने में 15 से 20 मिनट लग जाते हैं। हमने नमक इसमें जो ऐड किया है वो नॉर्मल नमक, काला नमक, जीरा और काली मिर्च को हमने पीस के ले लिया था। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये देखिए गाढ़ा होने लगा है, 20 मिनट हो गया है। गैस को हम ऑफ़ कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसे ठंडा करने के लिए हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेते हैं, जिससे आसानी से जल्दी ठंडा हो जाएगा। हमें ज़्यादा ठंडा नहीं करना है वरना ये जम जाएँगे। हमें इतना ठंडा करना है कि इसे हम आसानी से छू सकें। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखिए कैसे रुक रुक के गिर रहा है और नीचे आके जम जा रहा है। बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब इसे हम बनाएँगे तो हम एक थाली ले लेंगे और इसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे।
हम आपको दिखाने के लिए थाली पे बना रहे हैं, बट इसे हम प्लास्टिक शीट पे बनाएँगे जिससे सूखने के बाद आसानी से निकल जाता है। अब उंगलियों के हेल्प से हम उठाएँगे और अंगूठे से प्रेस करते हुए इसे हम गिराते हुए बनाते जाएँगे। ये देखिए, इस तरीके से हम सारे बना के तैयार कर लेंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। उंगलियों से आप उठाइए मिक्सचर को और अंगूठे से नीचे की तरफ़ प्रेस करके ऐसे गिरा दीजिए। गोल गोल बन के तैयार हो जाएगा। इस, इसी तरीके से हम सारे बना के तैयार कर लेते हैं। ये तिलौड़ी, ये स्नैक्स बच्चों को भी बहुत ही पसंद आता है। ये देखिए, हमने बना लिए हैं। इसी तरीके से हम सारे बना लेते हैं और इसे सुखाने के बाद हम आपसे तीन दिन बाद मिलते हैं। ये देखिए, तीन दिन बाद कुछ इस तरह से सूख के तैयार हुआ है। सूख के बिल्कुल छोटा हो गया है। अब इसे हम आपको तल के दिखाएँगे। ऑयल में जाते ही कैसे फूल के बड़ा हो जाता है। हमने ऑयल ले लिया है। ऑयल को हमने अच्छा गर्म कर लिया है। ऑयल अच्छा गर्म ही चाहिए। इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे और इसे हम अलट पलट के इसे हम फुला लेंगे। ध्यान रखेंगे, फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे। फूलने के बाद हम इसे हम तुरंत निकालेंगे, ज़्यादा हमें नहीं सेकना है। इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए फूल के कितना अच्छा से ये दोगुना हुआ है। एक बैच हम आपको और दिखाते हैं। थोड़ा सा डालेंगे और इसे अलट पलट के इसे हम फुला लेंगे। तिलौड़ी को सुखा के आप एक साल तक स्टोर करके रख लें। जब आपको खाना हो तो इसे आप तुरंत तल के खा सकते हैं। ये देखिए, आपको एक फोड़ के हम दिखाते हैं कितना कुरकुरा बन के तैयार हुआ है। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कुरकुरा लगता है। चावल के आटे का तिलौड़ी स्नैक्स बनके तैयार है। ये रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.